भारत में वन संपदा धीरे धीरे खत्म होती जा रही है। ऐसे में सरकार इसे बचाने के लिए नित नए प्रयास कर रही है। इसके लिए सरकार करोड़ों रुपए वृक्षारोपण एवं संरक्षण में खर्च कर रही है, लेकिन कुछ निचले स्तर के अधिकारियों द्वारा जंगल भ्रष्टाचार की आग में जलते जा रहे हैं। ऐसा ही एक मामला मध्य प्रदेश के औबेदुल्लागंज में सामने आया है। औबेदुल्लागंज वन मंडल में लापरवाही का नतीजा ये हुआ कि आग से 150 एकड़ का प्लांटेशन जलकर खाक हो गया। बीते वर्ष 2020 में वन परिक्षेत्र गोहरगंज के पांजरा बीट में कंपार्टमेंट नंबर 831 में 80 लाख की लागत से ग्रीन इंडिया मिशन के तहत प्लांटेशन किया गया था, जिसमें सागौन, शीशम, कंजी, चिरौल एवं जाम सहित कई प्रजाति के लाखों पौधे लगाए गए थे। पिछले दिनों प्लांटेशन में लगी आग के कारण लगभग 150 एकड़ में लगे प्लांटेशन के पौधे नष्ट हो गए हैं, जिसके बाद अब वन मंडल औबेदुल्लागंज के डीएफओ विजय कुमार इस मामले में दल गठन और जांच की बात कर रहे हैं। स्थानीय लोगों का आरोप है कि जंगल भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ा है। देखना होगा कि प्रशासन इसमें क्या कार्यवाही करता है। हालांकि हम लगातार इस घटना से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचा रहे हैं।